नेटो को जॉइन करने का मतलब है कि भारत भी नेटो मिलेटरी अलाइन्स का पार्ट बन जाएगा जिसके बाद हमको ना चाते हुए भी उन मिलेटरी ओपरेशन्स में पार्टिसिपेट करना होगा जिनको शायद हम सपोर्ट ना करते हो नमस्कार जैहंत ना अभी रीसेंटली नेटो के फॉरन मिनिस्टर्स की एक मीटिंग हुई जिसमें यूएस के नेटो एंबैसेडर जूलियन स्मिथ ने साउथ एशिया और इंडो पैसिफिक को लेकर कुछ बाते कहीं जिसमें इन्होंने ये कहा कि भारत के लिए नेटो के द पैसिफिक या इंडो पैसिफिक में हमने किसी भी देश के साथ कोई मेंबर्शिप वाली चीज़ को अभी तक कंसिडर नहीं किया है और ना ही हमारा ऐसा कोई प्लैन है कि भारत के साथ हमारा कोई बड़ा ग्लोबल मिलिटरी अलाइंस बने मगर इन टरम्स आफ दी फूचर अच्छा तो यहाँ पर आपने एक वर्ड नोटिस किया होगा एंगेजमेंट इसको इन्होंने यहाँ पर बहुत बार रिपीट किया पहले तो आप इस एंगेजमेंट वर्ड को इन्होंने किस कॉंटेक्स में कहा है इसको समझिए देखिए एंगेजमेंट से यहाँ मतलब यह है कि वो भारत के साथ पोलिटिकल, स्ट्राटेजिक और सेक्योरिटी इशूस में कम्यूनिकेट और कॉलाइबरेट करना चाते हैं बेसिकली नेटो इंडो पैसिफिक में भारत के साथ एक रिलेशनशिप बिल्ड करना चाता है जिसमें उनके इरादे कोई ज्यादा नेक नहीं है मगर वो एक अलग टॉपिक है उसको हम किसी दूसरे वीडियो में कवर कर लेंगे फिल्हाल हम नेटो को लेकर भारत के स्टान्स के बारे में बात करेंगे देखिए इस मामले में आपको कुछ चीजे समझनी होंगी सबसे पहली चीज़ देखिए भारत की अपनी एक independent foreign policy है जिसमें हम लंबे समय से एक non-alignment policy को मानते आ रहे हैं इसका मतलब ये है कि भारत अपने international relations में बहुत ही neutral और independent रहने की कोशिश करता है इस policy का basic idea ये है कि भारत को अपने decisions लेने के लिए दुनिया के किसी दूसरे देश या किसी भी alliance को पूछने की जरूरत नहीं है हम किसी भी external power के दबाव में नहीं आते और at the same time हम दुनिया के सभी देशों के साथ एक friendly relation maintain रखते हैं नाव ऐसे में NATO को join करने का मतलब ये बनता है कि भारत को अपने non alignment policy को NATO member countries के साथ compromise करना होगा दूसरी चीज नेटो को join करने का मतलब है कि भारत भी NATO military alliance का part बन जाएगा जिसके बाद हमको ना चाते हुए भी उन military operations में participate करना होगा जिनको शायद हम support ना करते हो हमें हमारे सैनिक भेजने होंगे हमारे equipments भेजनी होंगी जिसका सीधा असर हमारे military और economic resources पर पड़ेगा तीसरी चीज हम अपनी foreign policy में एक strategic autonomy maintain रखते हैं और जिसमें हम ये ensure करते हैं कि हमें किसी दूसरे देश या किसी भी alliance के उपर dependent होकर ना चलना पड़े चौथी चीज देखिए भारत का रश्या के साथ हमेशा से ही एक अच्छा relation रहा है trade और defense के मामले में रश्या को नेटो से काफी सारी समस्याएं है ऐसे में अगर भारत नेटो से बात भी करता है तो इससे रश्या इंडिया relations में एक negative impact आ सकता है पाचवी चीज देखिए South Asia में भारत एक major regional power है ऐसे में नेटो की विचारधारा South Asia में भारत के foreign policy decisions में impact डाल सकता है तो जिस तरीके से इस महिला ने membership को लेकर जो बात कही कि अभी वो नेटो में भारत को member बनाने में interested नहीं है तो देखिए भारत को भी इसमें कोई ज्यादा interest नहीं है हम democracy है हमारी अपनी एक independent foreign policy है जिसके आधार पर देश के सारे decisions लिये जाते हैं तो धन्यवाद इस मामले में मैं आप सभी के opinions जानना चाहूंगा comment section में अपने opinions लिखिए like always I wish you all a very good health जय हिंद